नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Law Guru में। मैं anurag rishi और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे latin maxims के अंदर res ipsa loquitur के बारे में, और साथ ही साथ हम देखेंगे इसके एसेंशियल्स और लिमिटेशंस को भी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो शुरू करते हैं। Res ipsa loquitur, दोस्तों जैसे कि हमने आप लोगों को बताया कि ये एक latin maxim है जिसका मतलब होता है the thing speaks for itself, यानी कि कोई भी एक्ट, कोई भी घटना अपने आप में ही बता देती है, उसे किसी भी एविडेंस, किसी भी प्रमाण की जरूरत नहीं होती। वीडियो के शुरू में ही हम आप लोगों को बता देते हैं कि res ipsa loquitur जो है वो negligence से रिलेटेड है। तो इसलिए दोस्तों हमें इस मैक्सिम को शुरू करने से पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट negligence का भी समझना पड़ेगा और साथ ही साथ हमें negligence के एसेंशियल को भी देखना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं हम थोड़ा सा negligence से। Negligence का मतलब होता है वांट ऑफ प्रॉपर केयर और केयरलेसनेस, यानी कि जब किसी व्यक्ति की लापरवाही होती है किसी कार्य को करने में और उसके द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को इंजरी हो जाती है तो उसको हम negligence कहते हैं। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, मान लीजिए कि ए नामक एक व्यक्ति अपना मकान बना रहा है और बी नामक व्यक्ति वहाँ से गुजर कर जा रहा है और ऊपर से कोई ईंट, कोई पत्थर जो है बी नामक व्यक्ति के लग जाता है जिससे उसको इंजरी हो जाती है। तो ये माना जाएगा कि ए नामक व्यक्ति की negligence हुई है जिससे बी नामक व्यक्ति को इंजरी या डैमेज हुआ है। अब हम बात करते हैं negligence के एसेंशियल्स। तो दोस्तों negligence के कुछ एसेंशियल्स हैं जो हमें देखने हैं। पहला एसेंशियल्स है defendant was under a legal duty to take care, यानी कि जो डिफेंडेंट है वो उसकी ड्यूटी थी कि उस कार्य को ध्यानपूर्वक करे या करवाए ताकि के किसी को कोई भी किसी तरह की हानि ना हो सके। दूसरा एसेंशियल्स है defendant was guilty of the breach of that duty, यानी कि जो ड्यूटी उसकी थी उस कार्य को ध्यानपूर्वक करवाने की, वो ड्यूटी उससे ब्रीच हुई है और उस ड्यूटी के ब्रीच होने से थर्ड एसेंशियल्स है प्लेंटिफ सफर्ड डैमेज, यानी कि उस ड्यूटी के ब्रीच होने से प्लेंटिफ को नुकसान हुआ है। तो negligence के तीन एसेंशियल्स हैं कि डिफेंडेंट की ड्यूटी होनी चाहिए और वो ड्यूटी ब्रीच हो जाए जिसकी वजह से प्लेंटिफ को डैमेज हो जाए। अब दोस्तों negligence में अगर जब ऐसा कुछ होता था तो ये प्लेंटिफ की ड्यूटी बनती थी, प्लेंटिफ पे बर्डन आता था इस चीज़ को प्रूफ करने का कि प्लेंटिफ प्रूफ करेगा कि डिफेंडेंट की ड्यूटी थी वो ब्रीच हुई है जिसकी वजह से प्लेंटिफ को डैमेज हुआ है। अगर प्लेंटिफ इस चीज़ को प्रूफ करने में असमर्थ हो जाता है या ये कहें उसे प्रूफ नहीं कर पाता है तो प्लेंटिफ किसी भी तरह से लायबल नहीं होता था कॉम्पेंसेशन क्लेम करने के लिए, यानी कि प्लेंटिफ जो है डिफेंडेंट से किसी भी तरह का कॉम्पेंसेशन नहीं ले सकता था अगर वो इन तीनों एसेंशियल्स को प्रूफ नहीं कर पाता था तो, जिसकी वजह से बहुत सारे केसेस में क्या होता था कि प्लेंटिफ जो थे वो अपना एसेंशियल प्रूफ नहीं कर पाते थे, जिसकी वजह से वो डैमेज अपना कॉम्पेंसेशन क्लेम नहीं कर पाते थे। तब इस latin maxim को लाया गया res ipsa loquitur, जिसका मतलब होता है the things speaks for itself. इसको हम negligence का एक्सेप्शन भी मान सकते हैं समझने के लिए, क्योंकि दोस्तों जैसे कि इस लाइन ने बता दिया कि the things speaks for itself, यानी कि कोई भी घटना है वो अपने आप में ही बता देती है, उसे किसी तरह के एविडेंस या किसी तरह के प्रमाण की जरूरत नहीं होती है। इसी तरह इस मैक्सिम के थ्रू अगर कोई घटना होती है तो उसमें प्लेंटिफ रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, उस पर बर्डन ऑफ प्रूफ नहीं होता कि वो ये प्रूफ करे कि डिफेंडेंट के ऊपर ड्यूटी थी, उसने ब्रीच करी जिसकी वजह से मुझे डैमेज हुआ है। नहीं, प्लेंटिफ को सिर्फ दो चीज़ें प्रूफ करनी होती है। पहला कि जो एक्सीडेंट हुआ है, जो घटना हुई है, वो ऑर्डिनरी अकर नहीं हुई होती जब तक कि डिफेंडेंट उसमें इंटरफेयर नहीं करता, और दूसरा कि प्लेंटिफ को इस एक्सीडेंट से, इस घटना से डैमेज हुआ है। यानी कि इसमें डिफेंडेंट की ड्यूटी या उस ड्यूटी का ब्रीच होना ज़रूरी नहीं है। सिर्फ दो चीज़ें हैं कि जो घटना है वो तब तक नहीं होती जब तक डिफेंडेंट जो है उसमें इंटरफेयर ना करे। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, समझ लेते हैं तो थोड़ा सा, मान लीजिए ए नामक एक व्यक्ति जो है वो पीछे खड़ा है, बी नामक व्यक्ति जो है अपनी गाड़ी को रिवर्स कर रहा होता है, जिससे ए नामक व्यक्ति के चोट हो लग जाती है। अब इसमें गाड़ी अपने आप तो नहीं खिसकती जब तक बी नामक व्यक्ति जो है उसको नहीं रिवर्स करता, तो सीधी सी बात है ऑर्डिनरी नहीं होती तब तक डिफेंडेंट्स का उसमें इंटरफेरेंस ना हो, और दूसरा ए नामक व्यक्ति को उससे इंजरी भी होनी चाहिए। तो ये दो चीज़ें हैं जो इस मैक्सिम के तहत प्रूफ करनी होती है प्लेंटिफ को, और इसी इन दो चीज़ों को ही इस मैक्सिम का एसेंशियल भी कहते हैं। थोड़ा सा आगे और पढ़ते हैं इस चीज़ को। This maxim is not a rule of law, it is rule of evidence benefiting the plaintiff by not requiring him to prove negligence. दोस्तों जैसे कि हमने बताया कि ये रूल नहीं है, क्योंकि जनरल रूल क्या है, negligence हमने देख लिया है। ये जो रूल है वो एविडेंस का है। क्यों? क्योंकि इसने प्लेंटिफ के ऊपर से बर्डन ऑफ प्रूफ जो था वो कम कर दिया, इसीलिए ये जो रूल है वो रूल ऑफ एविडेंस है, ना कि के रूल ऑफ लॉ है। इसमें हम एक केस देख लेते हैं। केस का टाइटल है बायरन वर्सेस बॉडल। 1863 का ये केस है दोस्तों। इसमें क्या होता है, प्लेंटिफ जो होता है वो पब्लिक स्ट्रीट से जा रहा होता है, तभी क्या होता है कि एक घर के ऊपर से जो उसकी बैरल होती है, जो ग्रिल होती है, वो आकर उस प्लेंटिफ के लग जाती है। तो इस केस में res ipsa loquitur का जो मैक्सिम है वो अप्लाई हुआ था, जिसमें बताया गया था कि ऑर्डिनरी तौर पर जो बैरल्स हैं, जो ग्रिल्स हैं, जो खिड़की की ग्रिल्स हैं, वो नहीं गिरती हैं आमतौर पर, क्योंकि वो गिरी है इसका मतलब वो डिफेंडेंट के पार्ट पे गिरी है, उसकी लापरवाही की वजह से गिरी है, जिससे प्लेंटिफ को डैमेज हुआ है।
तो res ipsa loquitur इस केस में लगा था और बर्डन ऑफ प्रूफ जो था प्लेंटिफ के ऊपर कि वो प्रूफ करे कि प्लेंटिफ जो डिफेंडेंट थी उसकी ड्यूटी थी ब्रीच हुई है, वो नहीं करना पड़ा और उसको कंपेंसेशन डिफेंडेंट के पास से मिला था। आई होप कि आप लोगों को अब तक res ipsa loquitur समझ में आ गया होगा कि जहाँ पर बर्डन ऑफ प्रूफ जो प्लेंटिफ के ऊपर से हट जाता है उसे ये प्रूफ नहीं करना पड़ता कि negligence जो है वो डिफेंडेंट के पार्ट से उसकी ब्रीच ऑफ ड्यूटी की वजह से हुआ है, तो उसी को res ipsa loquitur कहते हैं। अब हम बात करते हैं लिमिटेशन ऑफ द मैक्सिम, यानी कि दोस्तों ऐसा नहीं है कि सारे ही negligence या सारे ही जितने भी एक्ट होंगे डिफेंडेंट के तौर पर, डिफेंडेंट की तरफ से, वो सारे ही इस मैक्सिम के तहत आएंगे। इस मैक्सिम के कुछ लिमिटेशंस भी है जहाँ पर ये मैक्सिम जो है वो अपना काम नहीं करती है। ऐसे तीन लिमिटेशंस हम लोगों के सामने आते हैं। पहला, the maxim res ipsa loquitur does not apply to all accidents, it applies only when the cause of accident lies solely within the knowledge of the defendant. यानी कि दोस्तों सभी एक्सीडेंट पर ये मैक्सिम अप्लाई नहीं होता है, ये मैक्सिम सिर्फ उन्हीं एक्सीडेंट पर अप्लाई होता है जो एक्सीडेंट डिफेंडेंट की नॉलेज में होते हैं और उसकी केयरलेसनेस की वजह से एक्ट होते हैं। दूसरा, the rule does not create a legal presumption of negligence in all cases of accident. There is only rebuttable and not irrebuttable presumption of negligence which the defendant may be able to rebut. यानी कि दोस्तों ये मैक्सिम जो है वो सभी एक्सीडेंट पर अप्लाई नहीं होता है, ये मैक्सिम सिर्फ उन एक्सीडेंट पर अप्लाई होता है जिनको डिफेंडेंट जो है वो रिब्यूट करता है, डिनाई करता है या एक्सेप्ट नहीं करता है। अगर डिफेंडेंट जो है अपनी negligence को एक्सेप्ट कर लेता है तो ये मैक्सिम अप्लाई नहीं होगा। और थर्ड लिमिटेशन है, if defendant can show a way in which the accident may have occurred reasonably without negligence on his part और on the part of those for whom he is responsible, then this maxim does not apply. यानी कि दोस्तों जब डिफेंडेंट जो है वो ये चीज़ दर्शा देता है कि जो एक्सीडेंट हुआ है, जो भी negligence हुआ है, वो अगर डिफेंडेंट के पार्ट से नहीं होता तो भी हो जाता, तब भी ये मैक्सिम जो है अप्लाई नहीं होगा। यानी कि एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए ए नामक एक व्यक्ति जो है वो रोड पे खड़ा हुआ है, उससे बी नामक व्यक्ति की गाड़ी टकरा जाती है, तो, तो ये मैक्सिम अप्लाई होगा, जैसे हमने अभी बताया था कि वो रिवर्स कर रहा था और टकरा जाता है। पर मान लीजिए कि ए नामक व्यक्ति वहाँ पे खड़ा हुआ है, बी नामक व्यक्ति अपनी गाड़ी नहीं मूव कर रहा, वो वहीं पे खड़ा हुआ है और पीछे से दूसरी गाड़ी आकर ए नामक व्यक्ति पर टकराती है, तब वो व्यक्ति जाकर बी नामक व्यक्ति की गाड़ी से यानी कि डिफेंडेंट की गाड़ी से जाकर टकरा जाता है। तो इसमें डिफेंडेंट की तो negligence नहीं थी, तो ये मैक्सिम जो है वो अप्लाई नहीं होगा। हम आशा करते हैं कि res ipsa loquitur आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अपनी अगली वीडियो में हम बात करेंगे किसी नए टॉपिक को लेकर। इस वीडियो के नोट्स का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप चाहें तो उस लिंक पर क्लिक करके उन नोट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने Facebook page का लिंक, अपने Instagram अकाउंट का लिंक, अपने Telegram अकाउंट का लिंक भी डाल दिया है, तो आप वहाँ पर जाकर हमें फॉलो कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि कि किसी भी तरह की अगर आपको कोई परेशानी है तो अपने डाउट को वहाँ जाकर क्लियर कर लें। इसी तरह से हमारी सभी वीडियो के नोट्स के लिए, पीडीएफ नोट्स के लिए हमारी वेबसाइट का लिंक भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, उस पर क्लिक करके आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।